सब्सक्राइब कीजिए PC Studies को और दबाइए इस घंटे को हमारी लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यह है लाइफ प्रोसेस का पार्ट फाइव। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ट्रांसपोर्टेशन। तो ट्रांसपोर्टेशन का मतलब क्या होता है? ट्रांसपोर्टेशन का मतलब होता है किसी भी ऑब्जेक्ट को एक जगह से लेके दूसरे जगह मूव करना। तो अब आगे आ जाते हैं transportation in human में। ह्यूमंस में सब्सटेंसेस का ट्रांसफ़र किस तरह से होता है, अब हम वो देखेंगे, वो पढ़ेंगे। तो blood is a connective tissue in human, it transport necessary substance in cell and transport metabolic waste product away from those same cells. Humans में ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू होता है जो नेसेसरी मीन्स ज़रूरत के सब्सटेंसेस को सेल्स तक पहुंचाता है, और मेटाबॉलिक वेस्ट मीन्स जो हमारे बॉडी में जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है उसको भी ये सेल्स से बाहर निकालता है। तो हम बोल सकते हैं कि ह्यूमंस में जो ट्रांसपोर्टेशन का काम होता है वो करता है ब्लड। तो अब यहाँ पर है the main components of blood. तो अब हम देखेंगे कि ब्लड के मेन कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। तो इसमें सबसे पहले है प्लाज्मा, फिर रेड ब्लड सेल्स, हमारा आरबीसी, प्लेटलेट्स और वाइट ब्लड, इसे हम डब्ल्यूबीसी भी बोल सकते हैं। तो सबसे पहले पढ़ लेते हैं प्लाज्मा के बारे में। तो इसमें हमें दिया है it is yellow colour fluid, it transport food, carbon dioxide, waste product etcetera. तो प्लाज्मा ब्लड का एक कंपोनेंट होता है, वो येलो कलर का एक फ्लूइड होता है और वो फूड को, कार्बन डाइऑक्साइड को और वेस्ट प्रोडक्ट को वो ट्रांसफ़र करता है एक जगह से दूसरे जगह हमारे बॉडी में। तो अब है रेड ब्लड सेल्स, इसे हम आरबीसी भी बोलते हैं। It contains haemoglobin which transport oxygen. तो इनमें होता है हेमोग्लोबिन, और हेमोग्लोबिन क्या करता है? हेमोग्लोबिन ट्रांसपोर्ट करता है ऑक्सीजन को। नेक्स्ट है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स क्या करता है? This help in blood clotting, और क्लॉथिंग मतलब होता है जमा देना। तो हमें कोई इंजुरी हो जाती है या हमें कुछ कोई कट लग जाता है तो उसमें से ब्लड लॉस ना हो, इसलिए ये प्लेटलेट्स क्या करता है, ब्लड को क्लोथ कर देता है, मीन्स जमा देता है, जिससे हमारा ब्लड लॉस नहीं होता। नेक्स्ट है वाइट ब्लड सेल्स, जिन्हें हम डब्ल्यूबीसी भी बोल सकते हैं, वाइट ब्लड सेल्स। इसके बारे में दिया है this cells fight against harmful bacteria, viruses and germs. तो ये क्या करते हैं, हमारे बॉडी में जो हार्मफुल बैक्टीरिया, वायरसेस और जर्म्स होते हैं उससे फाइट करते हैं और इम्यूनिटी सिस्टम को बनाते हैं। इम्यूनिटी सिस्टम मीन्स हमारे बॉडी की प्रतिरोधक क्षमता।
तो ये थे हमारे ब्लड के मेन चारों कंपोनेंट्स। तो अब जो हमारा ब्लड होता है वो एक फ्लूइड होता है, तो उससे हमारे जो ब्लड वेसल्स है उसमें फ्लो करने के लिए या तो कोई प्रेशर चाहिए या फिर कोई पंप होना चाहिए जो हमारे ब्लड को फ्लो करे हमारे पूरे बॉडी में, हमारे ब्लड वेसल्स के थ्रू। तो यहाँ पर जो हमारे बॉडी में पंप का काम करता है वो करता है heart. The heart pumps the blood through the blood vessels. Heart blood vessels के थ्रू हमारे पूरे बॉडी ब्लड को पंप करता है। तो अब हम हार्ट के बारे में पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर हार्ट के बारे में Heart is a muscular organ. It have two sides separated by muscular wall. It have four chambers: left atrium, right atrium, left ventricle and right ventricle. तो हार्ट हमारा एक मस्कुलर ऑर्गन होता है जिसकी दो साइड होती है और वो दो साइड सेपरेट होती है एक मस्कुलर वॉल से। तो अब हम इसे डायग्राम में देखते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये है इसकी लेफ्ट साइड और ये है इसकी राइट साइड, और इन दोनों साइड को एक मस्कुलर वॉल डिवाइड करती है ये वाली, और इसे हम बोलते हैं डिवाइडिंग वॉल। और हमारे हार्ट में फोर चेम्बर्स भी होते हैं, left atrium, right atrium, left ventricle and right ventricle. तो इसे भी हम डायग्राम में देख लेते हैं। तो ये है हमारी हार्ट की राइट साइड और यहाँ पर दो चेम्बर्स होते हैं। जो यहाँ पर अपर साइड में होता है, जो ऊपर होता है वो होता है राइट एट्रियम, और जो नीचे साइड में होता है ये वाला लोअर साइड में, उसे हम बोलते हैं राइट वेंट्रिकल। और लेफ्ट साइड में भी दो चेम्बर्स है, जो ऊपर वाला है उसे हम बोलेंगे लेफ्ट एट्रियम और जो नीचे वाला है वो हो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल। यहाँ पर सेम है, दोनों साइड में दो दो चेम्बर्स होते हैं। जो ऊपर वाला होता है उसे हम बोलते हैं एट्रियम और जो नीचे वाला होता है उसे हम बोलते हैं वेंट्रिकल। और यहाँ पर साइड्स का डिफरेंस है। तो ऊपर और नीचे ये जो चेम्बर्स है एट्रियम और वेंट्रिकल्स, उनके बीच में एक वॉल होती है और ये वॉल से जो हमारा ऊपर वाला चैम्बर होता है एट्रियम, उससे नीचे वाले चैम्बर में ब्लड आता है वेंट्रिकल में। और ये सेम प्रोसेस होती है हमारे हार्ट के लेफ्ट साइड में। यहाँ पर भी जो एट्रियम और वेंट्रिकल है उन दोनों के बीच में एक वॉल है और ये वॉल के थ्रू एट्रियम से वेंट्रिकल में ब्लड पास होता है। तो ये थी हार्ट की डेफिनेशन। अब हम देखेंगे हाउ हार्ट वर्क्स, हार्ट काम कैसे करता है। यहाँ पर दिया है deoxygenated blood comes from body to right atrium. तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मीन्स जो ब्लड ऑक्सीजन कैरी नहीं करता, कार्बन डाइऑक्साइड कैरी करता है, उसे हम बोलते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो वो ब्लड हमारे बॉडी से आता है राइट एट्रियम में। तो इसे हम डायग्राम में देखते हैं। तो यहाँ पर है वेना केवा। तो यहाँ पर क्या होता है, ये वेना केवा से लोअर बॉडी का, हमारे जो लोअर बॉडी है उसका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एट्रियम में आ जाता है और जो अपर बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो इस दूसरे वाले वेना केवा से आ जाता है जो हमारे अपर साइड में है, vena cava from upper body. और यहाँ पर वेना केवा हमारी ब्लड वेसल्स होती है और ये दोनों वेना केवा से हमारे पूरे बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ जाता है एट्रियम में।
इसके बाद क्या होता है, which then pump to your lungs by right ventricles through arteries. तो जो ब्लड हमारे राइट एट्रियम में आया था वो इस वॉल के थ्रू चले जाता है राइट वेंट्रिकल्स में, क्योंकि तब हार्ट एक्सपेंड हो रहा होता है। और फिर जब वो राइट वेंट्रिकल्स में जाता है तो हार्ट हमारा फिर से कॉन्ट्रैक्शन करता है और तब ये जो वॉल है एट्रियम और वेंट्रिकल्स के बीच में की वो क्लोज हो जाती है और हमारा जो ब्लड है वो पंप कर दिया जाता है लंग्स को हमारे आर्टरीज के थ्रू। हमारा जो आर्टरीज का ये जो पाथ है जहाँ पे एरो बनी हुई है उसके थ्रू वो जो हमारा ब्लड है उसको पंप कर दिया जाता है लंग्स में। तो अब क्या होगा, where it drop carbon dioxide and carry oxygen. Lungs में क्या होगा, जो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो लंग्स में गया था वहाँ पर उसका एक गैसेस एक्सचेंज हो जाएगा और वहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड कार्बन डाइऑक्साइड को लंग्स में ड्रॉप कर देगा और वहाँ से कैरी कर देगा ऑक्सीजन। तो यहाँ पर जो हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, उसमें ऑक्सीजन आ जाएगा। तो अब क्या होगा, then oxygenated blood comes to left atrium through veins which then pump to body parts by left ventricles through aorta. और यहाँ पर जो हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो आ जाएगा लेफ्ट एट्रियम में थ्रू वीन्स। यहाँ पर जो वीन्स है उसके थ्रू ये लेफ्ट एट्रियम में वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ जाएगा और फिर उसके बाद ओरोटा के थ्रू ये हमारे पूरे बॉडी पार्ट्स में पंप कर दिया जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल्स से थ्रू ओरोटा। मीन्स ओरोटा के थ्रू लेफ्ट वेंट्रिकल्स वो ब्लड को हमारे पूरे बॉडी पार्ट्स तक पंप कर देगा। जैसा यहाँ पर आप डायग्राम में भी देख सकते हैं, ये जो हमारी वीन्स है यहाँ से ब्लड एंटर करेगा एट्रियम में और ये वो इस वॉल के थ्रू ये जाएगा वेंट्रिकल्स में और ये वेंट्रिकल्स ओरोटा के थ्रू ये ब्लड को हमारे पूरे बॉडी पार्ट्स में पंप कर देगा। तो इसे हम और डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। तो ये है हमारा हार्ट और ये है हमारी बॉडी। तो हमारे बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वेना केवा के थ्रू चले जाता है राइट एट्रियम में, हमारे हार्ट के अपर वाले राइट पार्ट में। वहाँ से हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड चले जाता है राइट वेंट्रिकल्स में। फिर राइट वेंट्रिकल्स इसको पंप करता है लंग्स में थ्रू प्यूल्मोनरी आर्टरीज। प्यूल्मोनरी आर्टरीज के थ्रू राइट वेंट्रिकल्स इस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारे लंग्स में पंप करता है और फिर लंग्स में ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो कार्बन डाइऑक्साइड को ड्रॉप करता है और ऑक्सीजन को कैरी करता है। तो ये हो जाता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। इसके बाद जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो प्यूल्मोनरी वेन्स के थ्रू चले जाता है लेफ्ट एट्रियम में। ये लेफ्ट एट्रियम से चले जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल्स में, जो इसके बीच में जो वॉल होती है उसके थ्रू ये चले जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल्स में। और उसके बाद वेंट्रिकल्स ओरोटा के थ्रू इस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमारे पूरे बॉडी के सेल तक पहुंचा देती है।
और उसके बाद फिर से हमारी बॉडी जो है वो ऑक्सीजन कंज्यूम कर देती है और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करती है और फिर से ये प्रोसेस हमारे बॉडी में रिपीट होते रहता है। तो इसके बाद हमारा नया कॉन्सेप्ट आ जाता है ब्लड वेसल्स। तो ब्लड वेसल्स क्या होती है? ब्लड वेसल्स वो होती है जिसमें हमारा ब्लड ट्रैवल करता है। ये एक तरह से हमारे बॉडी का पाइपिंग सिस्टम होती है। तो ब्लड वेसल्स दो टाइप्स की होती है, आर्टरीज और वेन्स। तो एक एक करके हम इन दोनों को डिटेल में पढ़ेंगे। तो पहले पढ़ते हैं आर्टरीज को। आर्टरीज क्या होती है? This carry oxygenated blood from heart to body parts except pulmonary arteries. This thick and elastic. The smallest vessels which are one cell thick are called capillaries. तो जो भी आर्टरीज होती है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से कैरी करती है एक्सेप्ट प्ल्यूमिनरी आर्टरीज। यहाँ पर एक्सेप्शन रखा गया है प्ल्यूमिनरी आर्टरीज के लिए। यहाँ पर जो प्ल्यूमिनरी आर्टरीज होती है वही सिर्फ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है। दिस थिक एंड इलास्टिक, ये जो आर्टरीज होती है ये थिक और इलास्टिक होती है। इलास्टिक मीन्स ये बेंड हो सकती है। The smallest vessels which are one cell thick are called capillaries. जो इसकी स्मॉल आर्टरीज होती है जो सिर्फ वन सेल थिक होती है उसको हम कैपिलरीज बोलते हैं। तो सिंपली आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है हार्ट से। ये इलास्टिक होती है, थिक होती है और ऐसी आर्टरीज जो सिर्फ वन सेल थिक होती है, वन सेल मोटी होती है, उसे हम बोलते हैं कैपिलरीज। तो ये हो गए हमारी कैपिलरीज। अब हम देखेंगे वीन्स। तो वीन्स क्या होती है? Veins carry deoxygenated blood from body parts to heart except pulmonary veins. This are thin and less elastic. तो वीन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है और हमारे हार्ट तक पहुंचाती है। तो इसमें भी एक्सेप्शन है प्ल्यूमिनरी वीन्स के लिए। सिर्फ प्ल्यूमिनरी वीन्स जो होती है वही ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है और ये थिन होती है और लेस इलास्टिक होती है। थिन मीन्स ये पतली होती है और आर्टरीज से कम इलास्टिक होती है, मतलब ये आर्टरीज के कंपेयर कंपेयर में कम फोल्ड हो सकती है। तो हमने यहाँ पर दो टाइप्स के ब्लड वेसल्स पढ़े, आर्टरीज और वेन्स। तो अब हम हमारा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। तो यहाँ पर दिया है लिम्स। लिम्स भी एक तरह का ट्रांसपोर्टर होता है, तो इसके बारे में पढ़ते हैं। This is also a transporter fluid. The pores present in the walls of capillaries, some amount of plasma protein and blood cells escape into intercellular space in the tissues form the lymphs. तो ब्लड के अलावा हमारे बॉडी में एक और ट्रांसपोर्टर होता है लिम्स। तो ये बनता कैसे है? तो ये हमारी जो ब्लड कैपिलरीज होती है उसमें छोटे-छोटे पोर्स होते हैं, छोटे-छोटे छेद होते हैं जिसमें से प्लाज्मा, प्रोटीन और ब्लड सेल्स एस्केप कर जाते हैं, निकल जाते हैं इंटरसेलुलर स्पेस में। यहाँ पर इंटरसेलुलर स्पेस मीन्स हमारे सेल्स के बीच में जो स्पेस प्रेजेंट होती है उसे हम इंटरसेलुलर स्पेस बोलते हैं। तो ऐसे बन जाता है लिम्फ।
ये जो आपको इंटरसेल्यूलर स्पेस दिख रही है, इसी में वो एस्केप कर जाते हैं, निकल जाते हैं कैपिलरीज से, जो हमारी ब्लड कैपिलरीज होती है उससे एस्केप कर जाते हैं। यहाँ पर कुछ पॉइंट दिए इसके बारे में, हम उसे भी पढ़ लेते हैं। फर्स्ट है इट इज़ कलरलेस, ये कलरलेस होता है, इसका कोई भी कलर नहीं होता है। सेकेंड है lymph absorb and transport fats from intestine. तो लिम्फ इंटेस्टाइन से फैट को एब्जॉर्ब करता है और उसे बाकी के बॉडी पार्ट्स में ट्रांसपोर्ट करता है। तो हमारा लास्ट पॉइंट है it drain the excess tissue metabolism. तो ये हमारे टिश्यू के एक्सेस मेटाबॉलिज्म को ड्रेन करता है, रिमूव करता है। मेटाबॉलिज्म, एक्सेस मेटाबॉलिज्म मीन्स क्या होता है? वेस्ट प्रोडक्ट। तो ये हमारे टिश्यू के वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करता है। तो ये था हमारा लिम्स। तो इसके साथ हमारा transportation in human ख़त्म होता है। तो अब हम देखेंगे transportation in plant. प्लांट में ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है। तो यहाँ पर दिया है there are two transporter tissue in plants. तो प्लांट्स में ट्रांसपोर्टेशन दो टिश्यू करते हैं। तो ये टिश्यू है जाइलेम और फ्लोएम। तो इन दोनों को अपनी क्लास नाइन में भी पढ़ाऊंगा। सबसे पहले हम पढ़ते हैं जाइलेम। तो इसके में दिया it transports water and mineral in upward direction from root to highest point of the plant. तो जाइलेम ट्रांसपोर्ट करता है वाटर को और उसमें डिजॉल्व मिनरल्स को इन अपवर्ड डायरेक्शन, और सिर्फ ये अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट करता है। अपवर्ड डायरेक्शन मीन्स रूट से लेके हाईएस्ट पॉइंट ऑफ प्लांट तक। सेकेंड पॉइंट है it only transport upward. Xylem एक ही डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट करता है अपवर्ड डायरेक्शन में, मीन्स रूट से लेके highest point of the plant तक। तो अब हम देखते हैं थर्ड पॉइंट। तो हमारा थर्ड पॉइंट है it works on the principle of transpiration. तो ये जो जाइलेम टिश्यू है ये काम करता है ट्रांसपीरेशन के प्रिंसिपल पे। तो ट्रांसपीरेशन क्या होता है ये हम बाद में देखेंगे, पहले हम पढ़ लेते हैं फ्लोएम के बारे में। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट क्या है, it transport food from leaf to other parts of the plant. तो फ्लोएम ट्रांसपोर्ट करता है फूड को और फूड बनता है हमारे लीव्स में। तो ये लीव्स से लेके प्लांट्स के बाकी सब पार्ट्स में फूड को ट्रांसपोर्ट करता है। तो हम सेकंड पॉइंट देख लेते हैं। सेकंड पॉइंट है it can transport upward as well as downwards. Phloem tissues दोनों डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट कर सकता है। अपवर्ड मीन्स ऊपर वाले डायरेक्शन में भी और डाउनवर्ड्स मीन्स नीचे वाले डायरेक्शन में भी। तो ये फूड को अपवर्ड और डाउनवर्ड दोनों डायरेक्शन में ट्रांसपोर्ट करता है। तो हम देख लेते हैं हमारा third point, transport of food from leaf to other part of plant is called translocation. तो जो ट्रांसपोर्ट होता है फूड का लीव से प्लांट के बाकी पार्ट्स में, उसे उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसलोकेशन। तो अब हम देखते हैं ट्रांसपीरेशन।
It is the process of loss of water as vapour from aerial part of the plant.
तो इस प्रोसेस में वाटर का लॉस होता है वेपर के फॉर्म में, जो प्लांट का एरियल पार्ट होता है वहाँ से। एरियल मीन्स जो ऊपर वाला अपर पार्ट होता है वहाँ से वाटर का लॉस होता है वेपर के फॉर्म में। इस प्रोसेस में जो लीव्स होते हैं वो एक एयर प्रेशर क्रिएट करते हैं, जिससे वाटर ऊपर की तरफ फ्लो करने लगता है और स्टोमेटा से बाहर निकल जाता है। और इसी के प्रिंसिपल पे काम करता है जाइलम टिश्यू। और इसी के साथ ही हमारा transportation in plant ख़त्म होता है।